Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Basic Principles of Radiotherapy of DRT part second. जैसा कि लास्ट लेक्चर में हमने रेडियोथेरेपी का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक कंप्लीट किया था, रेडिएशन डिटेक्शन एंड मेजरमेंट। आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं रेडियोथेरेपी में, जिसका नाम है advisory groups and regulatory agencies. Mainly यहाँ पे हम बात करेंगे या फिर डिस्कस करेंगे कुछ कमेटीज़, कुछ कमीशंस, कुछ रेगुलेटरी बोर्ड, कुछ रेगुलेटरी एजेंसीज, कुछ एडवाइजरी ग्रुप्स के बारे में, जो कि आपको रेडिएशन के यूजेस के बारे में बताती हैं, वो कंट्रोल करती हैं, कहाँ रेडिएशन प्रोटेक्शन के बारे में, रेडिएशन हजार्ड्स के बारे में। दैट मीन्स कि नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे कुछ कमेटीज़ बनाई गई थी, ठीक है, जिनके अंडर में या फिर जिनके दिशा निर्देशानुसार हमें काम करना पड़ता है। जैसा कि आपको पता है कि रेडिएशन बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो चीज़ें हार्मफुल होती हैं वहाँ पे रेगुलेशन, रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं वो ये कमेटीज़ देती हैं, ये आपको बताती हैं कि कितनी डोज किस पेशेंट को लगनी चाहिए, नहीं लगनी चाहिए, पब्लिक की डोज लिमिट कितनी होनी चाहिए, आप ऑक्यूपेशनल में कितनी रेडिएशन यूज़ कर सकते हो, इंडस्ट्री में कितनी रेडिएशन यूज़ कर सकते हो, पब्लिक में रेडिएशन कितनी यूज़ कर सकते हो। दैट मीन्स परमिशंस वगैरह, परमिट्स वगैरह, लाइसेंस वगैरह, जितनी भी सारी चीज़ें होती है वो ये जो कमेटीज़ बनाई जाती हैं, दैट मीन्स कमीशंस बनाए जाते हैं, ग्रुप्स बनाए जाते हैं, ये बताते हैं। तो इन सब के बारे में यहाँ पे एक ग्रुप की बात नहीं हो रही है, एक ग्रुप नहीं है, कोई भी एक एजेंसी नहीं है, बहुत सारी एजेंसियाँ बनाई गई हैं, बहुत सारे ग्रुप्स बनाए गए हैं। तो उन सभी ग्रुप्स और एजेंसीज़ के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। वैसे देखा जाए तो ग्रुप्स और एजेंसीज बहुत ज़्यादा है, बट अपने यहाँ पे सिलेबस में केवल मेनली चार के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे केवल हम चार ग्रुप्स के बारे में या फिर चार ऐसी रेगुलेटरी एजेंसी जो अपने सिलेबस में भी हैं और जिनका हमें पता होना भी ज़रूरी है। ऑब्वियस सी बात है, हम रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं तो हमारे डिपार्टमेंट में हमारे ऊपर कौन सी एजेंसीज है, कौन सी कमेटीज़ है जिनके रूल रेगुलेशन के थ्रू हमें चलना पड़ता है, उन चीज़ों के बारे में आपको फॉर्मली भी पता होना चाहिए इन सब चीज़ों के बारे में। तो here we will discuss mainly about these four advisory groups and regulatory agencies. यहाँ पे हम इन चार रेगुलेटरी एजेंसीज, दैट मीन्स इस टॉपिक में हम यहाँ पे चार एजेंसीज या फिर चार कमेटीज या फिर चार ग्रुप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आता है आपका आईसीआरपी। नाम आपने सुने हैं क्योंकि जहाँ पे भी अपन रेडिएशन प्रोटेक्शन एंड हजार्ड के बारे में डिस्कस करते हैं, रेडिएशन प्रोटेक्शन प्रिंसिपल्स के बारे में डिस्कस करते हैं, तो वहाँ पे हम देते हैं कि ICRP recommendation, NCRP recommendation. That means कि ये रूल या फिर ये चीज़ें किसने बताई है, आईसीआरपी ने बताई है। तो ये चीज़ें हमने पहले जो भी टॉपिक डिस्कस किए हैं वहाँ पे इनके नाम ज़रूर डिस्कस किए थे, बट इनके बारे में हमने वहाँ पे डिस्कस नहीं किया था कि इनको कब इस्टेब्लिश किया गया था, किसने इस्टेब्लिश किया और क्या इनका मेन रोल होता है। तो उनके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। सबसे पहले अपन बात करते हैं आईसीआरपी की, international commission on radiological protection. ICRP की फुल फॉर्म होती है आपकी international commission on radiological protection. Second आती है आपकी NCRP, national committee on radiation protection and measurement. Third आता है AERB, atomic energy regulatory board. और फोर्थ है आपका UNSCEAR, United Nation scientific committee on the effects of atomic radiation. तो जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे आपको पास चार एडवाइजरी ग्रुप या फिर रेगुलेटरी एजेंसीज के बारे में बताया है। अब सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे आईसीआरपी एंड एनसीआरपी के बारे में, क्योंकि आज का जो अपना मेन टॉपिक है वो दो है, आईसीआरपी और एनसीआरपी। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे आईसीआरपी और एनसीआरपी में आपको मेन डिफरेंस कहाँ पे नजर आ रहा है। आईसीआरपी में एक वर्ड है इंटरनेशनल और एनसीआरपी में एक वर्ड है national. Committee commission that means एक ही चीज़ हो गई। Radiological radiation protection and measurement, आगे की चीज़ें अगर आप मैच करना चाहते हो तो यहाँ पे सेम सेम है, दैट मीन्स दो डिफरेंस है यहाँ पे, एक इंटरनेशनल और एक नेशनल। इससे आप समझ सकते हो कि जो ICRP that means international commission on radiological protection, ये जो कमेटी है ये आपकी इंटरनेशनल लेवल पे बनाई गई है, ठीक है। और जो दूसरी है आपकी NCRP, national committee on radiation protection and measurement, ये आपकी नेशनल लेवल पे है, ठीक है। इन दोनों के अगर रूल एंड रेगुलेशंस की आप बात करते हो यहाँ पे तो 90% आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस सिमिलर मिलेंगे, कुछ 10% डिफरेंस है जो कि एनसीआरपी ने अपने खुद के बनाए हैं, आईसीआरपी की रिकमेंडेशन वो नहीं मानती है, ठीक है, वो कुछ अलग है, वो अभी अपन डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस इन्होंने बनाए थे। सबसे पहले अपन बात करते हैं आईसीआरपी की। आईसीआरपी की फुल फॉर्म है international commission on radiological protection. जैसे कि आप इसकी यहाँ पे फुल फॉर्म से समझते हो, मेन चीज़ यहाँ पे क्या है, इंटरनेशनल, दैट मीन्स इसका जो लेवल है वो कौन सा रहेगा, इंटरनेशनल कमीशन, कोई भी ग्रुप कमेटी उसको हम बोलते हैं। Radiological protection that means radiation से प्रोटेक्ट करने के लिए जितने भी रूल रेगुलेशन है वो कौन बनाता है, आईसीआरपी बनाता है। इसका मेन एम क्या है, चाहे पब्लिक हो या फिर चाहे आपका ऑक्यूपेशनल वर्कर हो, चाहे आपके एनिमल्स हो, ह्यूमन बींग्स हो, कोई भी हो, ठीक है। रेडिएशन जहाँ जहाँ पे हार्मफुल इफेक्ट्स कर रही है, इन्वायरमेंट में भी रेडिएशन क्या करती है, हार्मफुल इफेक्ट्स करती है, ठीक है। तो दैट मीन्स इन्वायरमेंट को भी रेडिएशन प्रोटेक्शन से, रेडिएशन से बचाना, रेडिएशन से प्रोटेक्ट करना, ये सारे के सारे वर्क किसके अंडर में आते हैं, आईसीआरपी के अंडर में आते हैं, ठीक है। अब अपन बात करते हैं आईसीआरपी की। A number of different organisations and agencies are involved in the development of standard for radiation protection and regulation limits against radiation hazard. जैसे कि आपको पता है कि रेडिएशन से बहुत ज़्यादा हजार्ड्स होते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि बहुत सारे नंबर के, दैट मीन्स एक नहीं, बहुत ज़्यादा अलग अलग डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन और एजेंसीज बनाई गई हैं, ठीक है। एक एजेंसी नहीं है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि रेडिएशन के यहाँ पे एक एजेंसी नहीं है, कोई भी एक कमेटी नहीं है। हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं चार के बारे में, इनके अलावा भी और भी कमेटी पाई जाती है, ठीक है। तो इन्होंने बताया कि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं, बहुत सारी कमेटीज़ हैं, बहुत सारी एजेंसीज हैं जिनका मेन प्रिंसिपल क्या होता है कि वो स्टैंडर्ड वैल्यूज़ देती हैं आपको। यहाँ पे इन्होंने लिखा है in the development of standard, standard values देती हैं किसके लिए, रेडिएशन प्रोटेक्शन के लिए, एंड रेगुलेशन लिमिट्स, और वो लिमिट कोई भी आपका जो रेडिएशन से हजार्ड हो रहा है, कोई भी नुकसान हो रहा है, उसके लिए वो लिमिट्स डिसाइड करती हैं, ठीक है। तो उन्हीं में से एक आपकी आती है ICRP, International Commission on Radiological Protection. ICRP was founded in 1928। अब अपन बात करते हैं कि आईसीआरपी कब स्टेब्लिश कर की गई थी, कब बनाई गई थी, कब खोजी गई थी। खोज फाउंडेड that means ऐसा तो है नहीं कि ये कोई गुम हुई चीज़ है जिसको हमने खोजा है। यहाँ पे फाउंडेड का मतलब है कि इसको इस्टेब्लिश किया गया था यहाँ पे, ठीक है, बनाया गया था, एक टीम बनाई गई थी, एक कमीशन बनाया गया था। 1928 में यह कमीशन बनाया गया था by the International Society of Radiology. और किसके द्वारा बनाया गया था? पहले एक सोसाइटी थी रेडिएशन की, इंटरनेशनल लेवल पे ही थी वो, आईएसआर जिसको हम बोलते हैं, उसने इसको बनाया था। And was then called International X-ray and Radium Protection Committee. उसने that means जब आईसीआर ने इसे बनाया था तब इसने इसे क्या नाम दिया था, International X-ray and Radium Protection Committee, IXRPC। Starting में आईसीआर ने जब 1928 में बनाया इसे, तब इसे दूसरा नाम दिया, फिर इसका नाम चेंज किया गया था। Because पहले क्या था कि ज़्यादा रेडिएशंस का इन्वेंशन नहीं हुआ था, एक आपका नेचुरल सोर्स था रेडियम, ठीक है, उसमें से आपकी radium gas that means radon gas निकलती थी। दूसरा आपका एक्सरे की ट्यूब से आप एक्सरे निकालते थे, तो वहाँ पे केवल दो ही रेडिएशन थी, तो उन रेडिएशन के बेस पे इस कमेटी का नाम रखा गया था International X-ray and Radium Protection Committee, ठीक है। बाद में जैसे जैसे नई नई रेडिएशंस खोजने लगे तब फिर जाके इसका नाम चेंज किया गया और इसका नाम रखा गया था ICRP, International Commission on Radiological Protection. The work of ICRP helps to prevent cancer and other disease and effect associated with exposure to ionizing radiation and to protect the environment. जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया यहाँ पे स्टार्टिंग में इसकी फुल फॉर्म जब डिस्क्राइब की कि इसका जो मेन एम है या फिर जो मेन वर्क है वो है रेडिएशन से प्रोटेक्ट करना, उसके लिए उसके रूल रेगुलेशन लिमिट्स वो सारी चीज़ें डिसाइड करना किसके अंडर में आता है, आपका आईसीआरपी के अंडर में आता है। तो यही चीज़ें इन्होंने बताई है कि आईसीआरपी का वर्क क्या है। The work of ICRP helps, सहायता करता है टू प्रिवेंट कैंसर, सबसे मेन जो आपकी डिजीज़ होने वाली है जो रेडिएशन हजार्ड से होती है वो कौन सी होती है? कैंसर। तो यहाँ पे इन्होंने कैंसर को नोटिफाई किया है कि कैंसर से अपने को बचाने के लिए सहायता करता है। एंड अदर डिजीज़, और भी डिजीज़ जो किससे होती है? आपकी रेडिएशन से होती है। And effects associated with exposure to ionizing radiation, that means ionizing radiation का एक्सपोजर लगने से जो भी इफेक्ट्स होते हैं, जो भी डिजीज़ होती है लाइक कैंसर, इन सबसे हमको यह बचाता है। And to protect the environment, और इन्वायरमेंट को भी बचाता है, ठीक है। It provides a variety of views on radiological health issues. जितने भी रेडियोलॉजिकल हेल्थ इश्यूज है उनमें ये अलग अलग प्रकार के व्यू, that means अपने रिकमेंडेशन, ठीक है, अपने रूल रेगुलेशन देता है। The main aim of ICRP based on, अब जो आईसीआरपी है इंटरनेशनल कमीशन रेडियोलॉजिकल प्रोटेक्शन, उसका मेन एम तो अपने को पता चल गया क्या है, रेडिएशन प्रोटेक्शन। बट ये एम बेस्ड किस पे है, that means किन किन चीज़ों पे ये बेस्ड है या फिर किन किन चीज़ों पे आधारित रहकर आईसीआरपी काम करता है, वो है the current understanding of science of radiation exposure and effects. Current understanding का मतलब समझ रहे हो कि जो प्रेजेंट में जो चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, प्रेजेंट में आपके रेडिएशन एक्सपोजर से कितने इफेक्ट्स हो रहे हैं, कितने इफेक्ट्स नहीं हो रहे, उन सब चीज़ों पे चलती है आईसीआरपी। आईसीआरपी ऐसा नहीं है कि आईसीआरपी ने जो चीज़ें एक बार दे दी वो दे दी, नहीं, जैसे जैसे आपके साइंटिफिक वैल्यूज़ के अंदर चेंजेस आएंगे, ऑब्वियसली बात है कि अपने जो ह्यूमन बींग्स हैं इनको जब रेडिएशन लगती है तो यहाँ पे क्या बनते हैं कि रेडियो रेजिस्टेंट सेल बनते जाते हैं। पहले क्या था कि जब स्टार्टिंग में रेडिएशन का इन्वेंशन हुआ था तो क्या होता, थोड़ी डोज में ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलते थे। अब क्या होने लगा, धीरे धीरे ह्यूमन बींग्स के अंदर रेडियो रेजिस्टेंट सेल्स बनने लगी, या फिर जो सेल्स थी वो रेडियो रेजिस्टेंट होने लगी। तो यहाँ पे अब क्या है कि ज़्यादा डोज भी अगर अपने को लग जाए तो क्या होगा, कम इफेक्ट देखने को मिलेगा। ये चीज़ें ड्यू टू जनरेशन, ठीक है, जैसे जैसे जनरेशन इंक्रीज होती है वैसे वैसे ये चीज़ें देखने को मिलती है। तो आईसीआरपी पुरानी वैल्यूज़ पे काम नहीं करेगा अभी, जो करंट वैल्यूज़ है, करंट अंडरस्टैंडिंग है, करंट जो प्रैक्टिकल वैल्यूज़ आ रही हैं, करंट जो साइंस है रेडिएशन की, वो चीज़ें जो बताएगी उसी पे वो वर्क करता है। That means इसका जो एम है वो तो वो पूरा करेगा, लेकिन किसके बेस पे करेगा, करंट अंडरस्टैंडिंग के बेस पे करेगा। Value and judgement provide, current में जो इसको वैल्यूज़ मिलती है, करंट में जो इसको जजमेंट मिलता है, उन्हीं के अकॉर्डिंग ये पूरा अपना एम करता है। ICRP is an independent international organization with more than 200 volunteer members from approximate 30 countries. That means कि ICRP एक, एक इंडिपेंडेंट है, किसी के ऊपर आधारित नहीं है, खुद के रूल रेगुलेशन है, खुद बनाता है, ठीक है, खुद चलाता है। That means ये किसी पे भी इंडिपेंडेंट नहीं है, सॉरी किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं है, इसके ऊपर कोई कमेटी नहीं है जो इसको फोर्स करे रूल रेगुलेशन के लिए या फिर किसी भी वर्क के लिए, ठीक है।
इंडिपेंडेंटली वर्क करता है, इंटरनेशनल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, with more than 200 volunteer members. इसके अंदर 200 से ज़्यादा वॉलंटियर मेंबर्स है, वो भी कितनी कंट्रीज से, अप्रोक्सीमेट 30 डिफरेंट कंट्रीज, 30 अलग अलग कंट्रीज से यहाँ पे 200 वॉलंटियर्स इसमें अलग अलग काम करते हैं, ठीक है। ICRP provides radiation protection guidelines through recommendation on occupational and public exposure. जैसा कि हमने बताया आईसीआरपी का मेन एम रेडिएशन प्रोटेक्शन का ही है। तो आईसीआरपी आपको क्या करेगा, ICRP provides radiation protection guideline. Radiation से बचने की जितनी भी गाइडलाइंस है वो कौन देता है आपको, आईसीआरपी देता है। Through recommendation on occupational and public exposure. अलग अलग देगा आपको, ऑक्यूपेशनल के लिए अलग गाइडलाइंस देता है, पब्लिक एक्सपोजर के लिए अलग गाइडलाइंस देता है। Some standard dose limits are provided by ICRP which are follows. कुछ इसने आईसीआरपी ने डोज लिमिट्स बताई हैं, ऑक्यूपेशनल को कितनी लगनी चाहिए, पब्लिक को कितनी लगनी चाहिए, उन चीज़ों के बारे में अपन यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि आप radiation protection and principle, that means radiation protection and hazard के अंदर डोज लिमिट लिखते हो, आपका एक प्रिंसिपल आता है कार्डिनल प्रिंसिपल, ठीक है। कार्डिनल प्रिंसिपल में या फिर जो आपके टाइम डिस्टेंस शील्डिंग, आपका जो अलारा प्रिंसिपल है, जस्टिफिकेशन, ऑप्टिमाइजेशन, डोज लिमिट, वहाँ पे जैसे आपका डोज लिमिट आता है तो आप डोज लिमिट्स के बारे में लिखते हो, वो डोज लिमिट्स वहाँ पे आप साफ-साफ लिखते हो कि आईसीआरपी ने ये डोज लिमिट्स दिए हैं। तो उन्हीं की बात कर रहे हैं हम, उन्हीं डोज लिमिट्स की बात कर रहे हैं जो आपने पहले पढ़ रखी हैं। दोबारा एक बार उन्हीं के बारे में डिस्कस करते हैं कि आईसीआरपी ने कितनी डोज लिमिट्स दी हैं, और आईसीआरपी अपनी डोज लिमिट्स चेंजेस करता रहता है according to the current understanding. अभी मैंने आपको पहले बताया कि ये अपना एम पूरा करता है, बट ये बेस्ड किस पे रहता है, करंट अंडरस्टैंडिंग पे, करंट अफेयर पे, जो चीज़ें करंट चल रही है, दैट मीन्स साइंटिफिक वैल्यू कितनी आ रही है रेडिएशन एक्सपोजर की, साइंटिफिक कितना रेडिएशन से इफेक्ट हो रहा है, कितने हजार्ड्स हो रहे हैं, उनके अकॉर्डिंग ये अपनी जो डोजेज होती हैं उनको घटाता रहता है, बढ़ाता रहता है, दैट मीन्स चेंजेस लाता रहता है, ठीक है। तो आईसीआरपी की जो रिकमेंडेशन डोज लिमिट्स है वो चेंज होती रहती है, ये इंडिपेंडेंटली वर्क करता है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं होता है। 200 से ज़्यादा वॉलंटियर्स, दैट मीन्स अलग-अलग 30 से ज़्यादा कंट्रीज़ में से 200 से ज़्यादा वॉलंटियर्स इसमें से इसमें काम करते हैं, और इसका मेन एम होता है रेडिएशन से प्रोटेक्ट करना हर चीज़ को, चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो, चाहे वो आपका एनिमल हो, चाहे वो आपका इन्वायरमेंट हो। दैट मीन्स कोई भी ऐसी चीज़ जिस पे हार्मफुल इफेक्ट्स आ रहे हैं उसको ये बचाता है, गाइडलाइंस देता है, रूल रेगुलेशन जितने भी होते हैं वो सारे कौन देता है आपको, आईसीआरपी देता है। अब आप यहाँ पे मेनली डिस्कस करेंगे डोज लिमिट्स के बारे में। डोज लिमिट्स में बहुत सारे कन्फ्यूजन है स्टूडेंट्स को, जैसा कि मेरे को पता है, उनके बारे में भी आज अपन वो कन्फ्यूजन यहाँ पे दूर करेंगे, ठीक है। तो अपन बात करते हैं डोज लिमिट्स की। जैसा कि डोज लिमिट में आप लोगों ने देखा था कि जो इफेक्टिव डोज आप ऑक्यूपेशनल के ले लो या फिर पब्लिक के ले लो, ठीक है, इफेक्टिव डोज यहाँ पे कम दिखाई जाती है, दैट मीन्स कम होती है कंपैरिजन टू द Single part of the body, जैसे यहाँ पे आप लिखते हो लेंस ऑफ आई या फिर हैंड्स एंड फीट्स, इनकी ज़्यादा होती है और इफेक्टिव डोज कम होती है। इसके बारे में अपन मेनली यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं टेबल के बारे में। यहाँ पे टेबल में तीन चीज़ें हैं। फर्स्ट पार्ट बॉडी पार्ट बताया इन्होंने कि किस पार्ट को कितनी रेडिएशन लगनी चाहिए या फिर मैक्सिमम कितनी लगनी चाहिए, बस इतनी ही, उससे ज़्यादा लिमिट क्रॉस नहीं करनी चाहिए। दो चीज़ें हैं, एक ऑक्यूपेशनल और एक पब्लिक। ऑक्यूपेशनल और पब्लिक क्यों? दैट मीन्स ऑक्यूपेशनल जो रेडिएशन से रिलेटेड वर्क करते हैं, रेडिएशन फील्ड में वर्क करते हैं, वो ऑक्यूपेशनल में आते हैं। पब्लिक नॉर्मल जो पब्लिक है, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे आप जितनी भी वैल्यूज़ देखोगे वहाँ पे देखोगे कि पब्लिक की वैल्यू कम है comparison to the occupational. Obviously बात है कि जो ऑक्यूपेशनल जो है उसमें जो भी वर्कर है वो क्या करता है, डेली ट्वेंटी फोर आवर्स में से एट आवर्स कहाँ रह रहा है, वो रेडिएशन फील्ड में रह रहा है। तो ऑब्वियसली बात है वहाँ पे क्या होगा, आपको रेडिएशन की that means जो डोज की लिमिट है वो ज़्यादा होगी, वो डेली उसको रेडिएशन एक्सपोजर लग रहा है यहाँ पे। बट जो पब्लिक है वो क्या है, जो वो तो जब उसको डिजीज़ कंडीशन होती है, जब वो डायग्नोस कराना है तभी उसको रेडिएशन एक्सपोजर लगती है, या फिर किसी भी लापरवाही के कारण उनको लग सकती है, तो वो चीज़ें अलग है। इस वजह से ऑक्यूपेशनल की यहाँ पे क्या होती है, डोज लिमिट्स ज़्यादा डिसाइड कर रखी है इन्होंने, ठीक है। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे effective dose, first of all that means whole body की। यहाँ पे इफेक्टिव डोज का मतलब या फिर होल बॉडी का मतलब क्या है, एवरेज डोज है ये पूरी बॉडी की, ठीक है। तो ये आपकी ऑक्यूपेशनल बताई गई है कि 20 मिलीसीवर्ट पर ईयर इतनी ही लगनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं लगनी चाहिए। अगर पब्लिक है तो एक मिलीसीवर्ट पर ईयर। स्किन की 500 मिलीसीवर्ट पर ईयर, पब्लिक में 50 millisievert per year. Lens of eye की ऑक्यूपेशनल की है 150 मिलीसीवर्ट पर ईयर और पब्लिक की है 15 millisievert per year. Hands and feets अगर अपन एक्सट्रीमिटीज़ की बात करें तो ऑक्यूपेशनल की है 500 मिलीसीवर्ट पर ईयर और पब्लिक की है 50 millisievert per year. Pregnant women that means अपन फिटस के यहाँ पे बात करें तो ऑक्यूपेशनल जो होता है, ठीक है, उसके है यहाँ पे two millisievert in ninth month और पब्लिक को प्रोहिबिटेड रहता है। दैट मीन्स अपन जो भी प्रेग्नेंट लेडी होती है उसका कभी भी एक्सरे वगैरह या फिर जो भी रेडिएशन से रिलेटेड डायग्नोसिस होते हैं वो नहीं करते, उसको रेडिएशन नहीं लगनी चाहिए। तो यहाँ पे नील है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कि इफेक्टिव डोज होल बॉडी की कम है जबकि स्किन की आप यहाँ पे ज़्यादा है। तो जैसा कि यहाँ पे इन्होंने इफेक्टिव डोज की बात की है, ये होल बॉडी की डोज है। अपनी जो होल बॉडी है उसमें ऐसी सेल्स है जो रेडिएशन से बहुत ज़्यादा सेंसिटिव भी हैं और ऐसी भी सेल्स हैं, ऐसे भी ऑर्गन्स हैं जो रेडिएशन से बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंट है। तो ऑब्वियस ही बात है इसकी वैल्यू कम इसलिए है यहाँ पे, अगर इसकी वैल्यू अपन ज़्यादा रख देंगे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे इसको अपन डेढ़ सौ मिली सीवर्ट या पाँच सौ मिली सीवर्ट रख देते हैं तो क्या होगा, ऐसे ऑर्गन या फिर ऐसी सेल जो कि पंद्रह मिली सीवर्ट में डैमेज हो रही थी वो क्या हो जाएंगी, आपकी डैमेज हो जाएंगी। इसी वजह से जो होल बॉडी की एवरेज डोज है वो आपकी कितनी रखी है इन्होंने आईसीआरपी ने, ट्वेंटी मिली सीवर्ट।
और अगर इसके कंपैरिजन में हम बात करें, जैसे कि आपकी लेंस ऑफ आई है, उसकी इन्होंने कितनी रखी, डेढ़ सौ मिली सीवर्ट, तो वो केवल और केवल किसकी है, लेंस की है वहाँ पे, बाकी के जितने भी ऑर्गन्स हैं उनकी नहीं है, ठीक है। तो जैसा कि अगर आप यहाँ पे बात करते हो कि लेंस कितनी, अपन बात करें ओनली ओनली लेंस की, कि लेंस कितनी डोज में डैमेज होगा, तो वो आपका डेढ़ सौ मिली सीवर्ट में होगा। बट बीस मिली सीवर्ट अगर होल बॉडी को लग गई तो कोई ना कोई होल बॉडी का ऑर्गन डैमेज हो सकता है, जैसे कि आपकी बोन मैरो हुई, bone marrow, W B C, R B C, या फिर जो कि रेडियो सेंसिटिव सेल्स हैं वो डैमेज हो सकती हैं। इस वजह से होल बॉडी की डोज कम है comparison to the particular organ. तो मेनली मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूँ कि इन चीज़ों में कंफ्यूज मत होना कि होल बॉडी की कम क्यों है या फिर पर्टिकुलर ऑर्गन की ज़्यादा क्यों है, ये चीज़ें। और फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आ रही है यहाँ पे तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं कंफ्यूजन दूर कर दूंगा। अब अपन जैसा कि अपन ने बात कर ली फर्स्ट रेगुलेटरी एडवाइजरी एजेंसी की, जो भी रेगुलेटरी बोर्ड है, एजेंसी है, कमेटी है, आईसीआरपी के बारे में हमने डिस्कस किया, आईसीआरपी ने जो डोज लिमिट्स दिए उनके बारे में डिस्कस किया। अब अपन बात करेंगे यहाँ पे एनसीआरपी के बारे में, that means second जो अपनी रेगुलेटरी बोर्ड या एजेंसी है उसके बारे में अपन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Now we will discuss about the NCRP. NCRP की फुल फॉर्म क्या है? National Committee on Radiological Protection and Measurement. Main difference मैंने आपको बताया कि वो इंटरनेशनल लेवल कमेटी थी और ये आपकी नेशनल लेवल कमेटी है। काम वो भी रेडिएशन प्रोटेक्शन पे करती है, ठीक है, और काम ये भी किस पे करती है? रेडिएशन प्रोटेक्शन पे ही करती है। आया समझ में? अब इसके बारे में डिस्कस करते हैं। एनसीआरपी की full form National Committee on Radiological Protection and Measurement. इसको अब खोजा कब गया, that means found कब किया, स्टेब्लिश कब किया, बनाया कब? इन 1929, उन्नीस सौ उनतीस में आईसीआरपी स्टेब्लिश एनसीआरपी। एनसीआरपी को किसने बनाया? आईसीआरपी ने ही बनाया, ठीक है। Which was later chartered by a Congress in 1964 as National Council on Radiation Protection and Measurement, जिसको बाद में कांग्रेस ने क्या किया, जब कांग्रेस इसको चलाते इसने कांग्रेस ने इसका नाम चेंज कर दिया था। क्या करा? National Council on Radiation Protection and Measurement. 1964 में कांग्रेस ने इसका नाम चेंज करके रख दिया National Council on Radiation Protection and Measurement, ठीक है। It is a non profit organisation that is based on, ये एक non profit organisation, that means इसका मेन प्रॉफिट कुछ नहीं है, इसका मेन एम क्या है वो बात करते हैं अपन यहाँ पे। प्रॉफिट इसका कुछ नहीं होता, ठीक है, कोई फ़ायदा नहीं लेना इस कमीशंस को, कमिटीज़ को। इनका मेन जो यहाँ पे एम होता है वो होता है केवल और केवल इन्वायरमेंट को, ह्यूमन बींग्स को, एनिमल्स को रेडिएशन से बचाना।
फर्स्ट इसका जो एम that that means ये जिस एम पे काम करती है वो किससे बेस्ड करती है, यहाँ पे है collect, analyse and describe the dose limit. इसका काम क्या होता है, वर्क क्या होता है कि जितनी भी डोज लिमिट्स हैं, ठीक है, कलेक्ट करना। फॉर एग्जांपल जो आपके ये डोज लिमिट्स इन्होंने डिसाइड किए आईसीआरपी ने, ठीक है, इनके बारे में पता कौन करेगा कि किस ह्यूमन को कितनी लगी है नहीं लगी, उन चीज़ों के बारे में कलेक्ट करना, ठीक है, फिर उनको एनालाइज करना, एनालाइज करना that means ये डोज लिमिट को पार कर गया या फिर नहीं कर गया, और फिर उनके बारे में डिस्क्राइब करना उनको, ठीक है। तो ये काम किसका होगा अपना, आई that means NCRP का। फॉर एग्जाम्पल आपके पास जो आपके फिल्म बैच है, ठीक है, या फिर आपके जो टीएलडी हैं, जो रेडिएशन मॉनिटरिंग डिवाइसेज हैं आपकी, जब आपको डोज में लग जाती है तो ये जो डोजेज that means ये जब रिकॉर्ड इनका जाता है तो वो डायरेक्ट तो आईसीआरपी में नहीं जाएगा ना, पहले जो आपके नेशनल लेवल की या फिर उससे पहले जो आपकी स्टेट लेवल की जो एजेंसी होंगी वहाँ पे जाएगा। सबसे पहले स्टेट लेवल की एजेंसी पे जाएगा, फिर स्टेट लेवल की एजेंसी से वो नेशनल की लेवल की एजेंसी पे जाएगा, then वो इंटरनेशनल पे जाएगा। तो अभी अपन यहाँ पे बात करें नेशनल की, तो इसका काम क्या है कि इन डोजेज को कलेक्ट करना, एनालाइज करना और फिर डिस्क्राइब करना। Provide information in the public interest and recommendation about the, अब क्या करता है ये आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है किससे related, protection against radiation, radiation से बचने के रिगार्डिंग या फिर रिकमेंडेशन जो भी गाइडलाइंस है वो आपको जारी करेगा। Radiation measurement quantities and units, radiation जो आप मेज़र कर रहे हो वहाँ पे, तो उसके लिए क्या-क्या क्वांटिटीज़ काम में लेनी चाहिए, क्या-क्या राशियाँ, क्या-क्या यूनिट्स होनी चाहिए। That means जो आप लोग पढ़ते हो यहाँ पे absorb dose, effective dose, millisievert, gray, जो भी यूनिट्स है, जो भी क्वांटिटीज़ है, उनके बारे में रिकमेंडेशन आपको कौन करता है, एनसीआरपी करता है। और रेडिएशन से प्रोटेक्शन के लिए जितने भी अगेंस्ट इसकी गाइडलाइंस है वो कौन जारी करता है, एनसीआरपी करता है। अपन यहाँ पे नेशनल लेवल की बात करें, काम दोनों का सेम रहेगा, ये नेशनल लेवल पे करेगा और आईसीआरपी इंटरनेशनल लेवल पे करेगा, ठीक है। It provide a means by which organization concerned with scientific and related aspects of radiation protection and of radiation quantities and units. जैसा कि हमने आईसीआरपी में भी डिस्कस किया कि वो जो अपना एम पूरा करता है वो किसके बेस पे करता है, साइंटिफिक रिकमेंडेशन जो करंट अंडरस्टैंडिंग चल रही है उसी के बेस पे। एनसीआरपी भी वही करता है, करंट अंडरस्टैंडिंग के बेस पे करता है। उसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने डिस्क्राइब किया। It provide a means by which organization concerned with scientific and related aspects of the radiation protection and of radiation quantities and units. जो भी रेडिएशन की क्वांटिटीज़ है, जो भी रेडिएशन की यूनिट्स है, जो भी रेडिएशन प्रोटेक्शन के लिए साइंटिफिक आपके एस्पेक्ट्स हैं, उनसे रिलेटेड रिकमेंडेशन आपको एनसीआरपी प्रोवाइड कराता है, ठीक है। It develop basic concept about radiation quantities unit and measurement and about the application of these concept regarding radiation protection. सबसे पहली बात तो कि ये आपको क्या बताता है, कंसेप्ट्स बताता है किसके, रेडिएशन क्वांटिटी, यूनिट्स, मेजरमेंट्स, इन सब के। फिर उसके बाद में उनको कहाँ कहाँ पे यूज़ करना है, दैट मीन्स ऑक्यूपेशन पे कित-, ऑक्यूपेशनल पे कितना यूज़ करना है, पब्लिक पे कितना यूज़ करना है, इंडस्ट्रीज़ में कितना यूज़ करना है, मेडिकल में कितना यूज़ करना है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है रेडिएशन आपकी इंडस्ट्रियल भी यूज़ की जाती है, मेडिकल फील्ड में भी यूज़ की जाती है, तो दैट मीन्स इंडस्ट्रियल फील्ड में कितनी यूज़ करनी है, वहाँ पे भी डोज लिमिट्स होती हैं, हर चीज़ें होती हैं वहाँ पे, तो वो भी ये डिसाइड करता है। और मेडिकल फील्ड में कितना होना चाहिए वो भी ये डिसाइड करता है, ठीक है। It works cooperatively with ICRP and other agencies, ये इंडिपेंडेंटली वर्क नहीं करता है। आईसीआरपी आपका क्या कर रहा था, इंडिपेंडेंटली वर्क कर रहा था, बट it works cooperatively, ये आईसीआरपी और अदर एजेंसीज के साथ में मिलके वर्क करता है, ठीक है। NCRP revise the measurement of ICRP and explain them. NCRP ने क्या किया, जो आईसीआरपी ने रिकमेंडेशन दिया था, that means जो अभी अपन ने टेबल यहाँ पे डिस्कस की थी उसको आईसीआरपी ने रिवाइज कर दिया, दैट मीन्स एनसीआरपी ने उसको रिवाइज कर दिया था, उसमें कुछ चेंजेस किए थे, ठीक है। तो वो चेंजेस क्या है उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं अपन। तो दोनों चीज़ें आपके यहाँ पे ख़त्म होती हैं, आईसीआरपी और एनसीआरपी। आईसीआरपी एक इंटरनेशनल लेवल की रेडिएशन प्रोटेक्शन की कमेटी है और एनसीआरपी आपकी नेशनल लेवल की रेडिएशन प्रोटेक्शन की कमेटी कमीशन है। एनसीआरपी को आईसीआरपी ने इस्टेब्लिश किया था और आईसीआरपी है उसको 1928 में आईएसआर ने इस्टेब्लिश किया था, ठीक है। दोनों में मेन जो डिफरेंस है वो आपका यहाँ पे दो वर्ड का ही है, एक इंटरनेशनल और एक नेशनल। बाकी दोनों का काम यहाँ पे सेम होता है। आईसीआरपी आपका इंडिपेंडेंटली वर्क करता है बट एनसीआरपी कोऑपरेटली वर्क करता है with ICRP and other agencies, दूसरी एजेंसीज और आईसीआरपी के साथ में, ठीक है। अब अपन बात करते हैं उस टेबल की कि उसमें क्या-क्या चेंजेस किए गए थे। तो मेनली देखा जाए वहाँ पे दो चेंजेस थे। एक तो इफेक्टिव डोज, जो इफेक्टिव डोज यहाँ पे ऑक्यूपेशनल थी वो आपकी 20 थी according to the ICRP, but NCRP ने इसको बढ़ा के 50 मिलीसीवर्ट कर दिया। और दूसरा जो था यहाँ पे प्रेग्नेंट वीमेन का, ठीक है, वो यहाँ पे 2 मिली सीवर्ट थी ऑक्यूपेशनल की, बट इसको एनसीआरपी ने इंक्रीज करके कितना किया, 5 milli sievert in ninth month. और एक और यहाँ पे इन्होंने रिकमेंडेशन दिया कि एक मंथ में कितनी लगनी चाहिए, यहाँ पे 0.5 मिली सीवर्ट ही लगनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं लगनी चाहिए। एजुकेशन ट्रेनिंग, इन्होंने एक चीज़ और, जो आप एजुकेशनल दैट मीन्स जो आपकी यहाँ पे ये जो चीज़ है रेडिएशन, जो आपका डिपार्टमेंट है, रेडिएशन डिपार्टमेंट में जब अपन एजुकेशनल ट्रेनिंग करते हैं तो उसके टाइम पीरियड में आपको कितनी रेडिएशन लगनी चाहिए, वो आपकी है 1 मिली सीवर्ट पर ईयर। ये मेनली तीन चेंजेस यहाँ पे एनसीआरपी ने किए थे आईसीआरपी के चार्ट में, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो।
तो यहाँ पे आज का अपना लेक्चर ख़त्म होता है। दो चीज़ें हमने डिस्कस कर ली, आईसीआरपी और एनसीआरपी। नेक्स्ट अपने दो जो रेगुलेटरी Advisory Agencies और ग्रुप्स बचे हैं उनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you everyone. और आगे भी इसमें कहीं पे भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो।